नमस्कार दोस्तों, Pariksha Master में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज का ये वीडियो 1st Grade Teacher Exam की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको इसका पूरा लाभ मिले। दोस्तों आज जो हमने इसमें टॉपिक लिया है वो है विद्यालय प्रबंधन समिति, School Management Committee। तो चलिए दोस्तों देखते हैं School Management Committee से संबंधित सारे वस्तुनिष्ठ प्रश्न। विद्यालय प्रबंधन समिति, School Management Committee SMC। Question first, RTE act 2009, 2009 की किस धारा के तहत SMC का गठन किया गया? धारा 24(1, धारा 21(1), धारा 22(2, धारा 23(3। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा, धारा 21(1। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड, विद्यालय प्रबंध समिति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन ए, विद्यालय प्रबंध समिति SMC का कार्यक्षेत्र समिति के कार्यालय से लेकर विद्यालय में पढ़ने वाले बालकों के निवास स्थान तक होगा, सही है। SMC का विकास कार्य केवल विद्यालय परिसर तक ही सीमित रहेगा, सही है। SMC ये सर्व शिक्षा अभियान तथा एमडीएम मिड डे मील योजना के तहत मिलने वाली राशियों का उपयोग विद्यालय के विकास के लिए करती है, ये भी सही है। तो इसमें प्रश्न में पूछा कौन सा असत्य है, तो असत्य कोई नहीं है, तो इसमें ऑप्शन सही होगा डी, इनमें से कोई नहीं। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, SMC का कार्य क्षेत्र होगा ए कक्षा 1 से 8 तक, बी कक्षा 9 से 12 तक, सी ए और बी दोनों, डी कक्षा 1 से 12 तक। तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा, कक्षा 1 से 8 तक। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, SMC में साधारण सभा के सदस्य निम्न में से कौन होंगे? SMC का मतलब है School Management Committee, और वहाँ एग्जाम में विद्यालय प्रबंधन समिति भी लिखा हुआ आ सकता है। इसमें ऑप्शन ए देखिए, प्रत्येक विद्यार्थी के माता पिता या संरक्षक एवं विद्यालय के सभी अध्यापक ओब्लिक प्रबोधक। ऑप्शन बी, संबंधित कार्य क्षेत्र में निवास करने वाले जिला प्रमुख, प्रधान, सरपंच, नगर पालिका अध्यक्ष। ऑप्शन सी, कार्य क्षेत्र में निवास करने वाले समस्त जिला परिषद सदस्य, नगर पालिका पार्षद, पंचायत समिति सदस्य ओब्लिक वार्ड पंच। और ऑप्शन डी है SMC की कार्यकारिणी समिति में निर्वाचित ओब्लिक मनोनीत शेष सदस्य जो उपरोक्त में शामिल नहीं हो। तो इसमें साधारण सभा में ये सभी सदस्य होंगे, तो ऑप्शन ई अपना सही होगा, उपरोक्त सभी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव, साधारण सभा के सदस्यों की सदस्यता कब समाप्त मानी जाएगी? ऑप्शन ए मृत्यु होने पर या त्यागपत्र देने पर, ऑप्शन बी निर्वाचित सदस्यों के निर्वाचित नहीं होने पर, पदेन सदस्य के पद पर नहीं होने पर, उपरोक्त सभी। तो इसमें ऑप्शन डी उपरोक्त सभी सही होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, SMC की साधारण सभा की बैठक में कम से कम कितने प्रतिशत सदस्यों का कोरम होना आवश्यक है? पच्चीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत, पिचहत्तर प्रतिशत या तैंतीस प्रतिशत। तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा पच्चीस प्रतिशत। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, SMC की कार्यकारिणी समिति की मासिक बैठक में गणपूर्ति कोरम आवश्यक है। ऑप्शन ए पच्चीस परसेंट, बी पचास परसेंट, सी पिचहत्तर परसेंट और डी तैंतीस परसेंट। तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा तैंतीस परसेंट। दोस्तों यहाँ ध्यान रखना, यदि कार्यकारिणी समिति के बारे में पूछे तो इसमें कोरम होगा तैंतीस परसेंट और साधारण सभा के बारे में पूछे तो इसमें जो है कोरम होगा पच्चीस परसेंट का। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, SMC की साधारण सभा यदि कोरम के अभाव में स्थगित होती है तो अगली बैठक कब आयोजित होगी? ऑप्शन ए एक सप्ताह पश्चात, ऑप्शन बी एक माह पश्चात, ऑप्शन सी पंद्रह दिन बाद, ऑप्शन डी बीस दिन बाद। तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा एक सप्ताह पश्चात यानी सात दिन के बाद। क्वेश्चन नंबर नाइन, SMC की कार्यकारिणी समिति में माता पिता या संरक्षक सदस्यों का निर्वाचन प्रत्येक वर्ष के प्रारंभ में नामांकन प्रक्रिया पूर्ण होने पर किस तारीख से पूर्व साधारण सभा द्वारा किया जाएगा? ऑप्शन ए पंद्रह अगस्त से पूर्व, ऑप्शन बी चौदह अगस्त से पूर्व, सी अठारह सितंबर से पूर्व और डी ग्यारह अक्टूबर से पूर्व। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा चौदह अगस्त से पूर्व। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन, SMC की कार्यकारिणी समिति के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए इसमें सदस्यों की कुल संख्या सोलह होगी, कुल सदस्यों के तीन बटा चार सदस्य यानी कि पिचहत्तर प्रतिशत माता पिता या संरक्षक होंगे। सी पचास प्रतिशत महिला सदस्य होगी। ऑप्शन डी अधिकतम पाँच सदस्य पदेन ओब्लिक मनोनीत होंगे और ई उपरोक्त सभी। तो इसमें उपरोक्त सभी आएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन, SMC की कार्यकारिणी समिति के अध्यक्ष ओब्लिक उपाध्यक्ष का कार्यकाल कब तक रहेगा? ए दो वर्ष तक, बी जब तक वे कार्यकारिणी समिति का सदस्य रहे तब तक, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों में से जो भी कम हो, या ऑप्शन डी केवल ए। तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा, ए तथा बी दोनों में से जो भी कम हो।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, SMC की कार्यकारिणी समिति में एक पद पदेन सदस्य का होता है, निम्न में से वो कौन सा व्यक्ति होता है? ए संस्था प्रधान, बी ग्राम पंचायत का वार्ड पंच या नगर पालिका का पार्षद, ऑप्शन सी निर्वाचित अध्यापक, ऑप्शन डी एमएलए द्वारा मनोनीत सदस्य। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा, ग्राम पंचायत का वार्ड पंच या नगर पालिका का पार्षद। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, SMC की कार्यकारिणी समिति की बैठक कब आयोजित होगी? ए पूर्णिमा को, बी अमावस्या को, सी प्रत्येक माह की पंद्रह तारीख को। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा, अमावस्या को। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, SMC के सदस्य सचिव संस्था प्रधान का कार्य निम्न में से कौन से हैं? ऑप्शन ए बैठक आहूत करने की सूचना देना तथा एजेंडा तैयार करना, ऑप्शन बी समिति के वित्त संबंधी आंकड़े तैयार करना, ऑप्शन सी कार्यकारिणी के सदस्यों के कम से कम चार दिन पूर्व बैठक की लिखित सूचना जारी करना और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसमें उपरोक्त सभी होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, SMC oblique विद्यालय प्रबंधन समिति में किसी प्रकार का विवाद उत्पन्न होने पर अंतिम निर्णय किसका हो किसका होता है? ए ब्लॉक प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी का, बी जिला प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा का, सी संस्था प्रधान का और डी School Management Committee के अध्यक्ष का। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा, जिला प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी ओब्लिक प्रारंभिक शिक्षा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, SMC की कार्यकारिणी समिति के सदस्यों की सदस्यता कब समाप्त मानी जाएगी? कार्यकारिणी समिति के सदस्यों की संख्या कब समाप्त मानी जाएगी? ऑप्शन ए यदि सदस्य समिति की तीन क्रमिक बैठकों में अनुपस्थित रहे, बी समिति के किसी मुद्दे से संबंधित भ्रष्टाचार में लिप्त रह लिप्त हो, सी किसी कारणवश सदस्य की संतान उस विद्यालय का विद्यार्थी न रहे, ऑप्शन डी कानून द्वारा दोषी ठहराया गया हो और ऑप्शन ई उपरोक्त सभी। तो इसमें उपरोक्त सभी सही होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, SMC के कार्य निम्न में से कौन से हैं? School Management Committee के कार्य निम्न में से कौन से हैं? ऑप्शन ए विद्यालय में मिड डे मील की निगरानी रखना, छः से चौदह वर्ष की आयु वर्ग के बालकों की उपस्थिति सुनिश्चित करना, विद्यालय में समय समय पर बालकों की स्वास्थ्य जांच कराना, ऑप्शन डी निःशुल्क पाठ्य पुस्तकों का वितरण एवं शिक्षण सामग्री तथा बालकों को पोशाक समय पर उपलब्ध करवाना, ऑप्शन ई विद्यालय विकास हेतु विकास योजना तैयार करना और ऑप्शन एफ उपरोक्त सभी। तो इसमें उपरोक्त सभी होगा।
क्वेश्चन नंबर एटीन, आरटीई 2009 की धारा 22 के अनुसार एसएमसी को कितने वर्ष की विकास योजना तैयार करनी चाहिए? ए तीन वर्ष, बी चार वर्ष, सी पाँच वर्ष और डी दो वर्ष। तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा, तीन वर्ष। तीन वर्ष की विकास योजना तैयार करनी चाहिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एसएमसी के परिचालन कोष में निम्न में से कौन सी मद शामिल है? ए चंदा एवं अन्य अपूंजीगत प्राप्तियां, बी राजकीय सहायता, सी शुल्क प्रति छात्र, डी उपरोक्त सभी। तो इसमें सही होगा डी उपरोक्त सभी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, SMC oblique विद्यालय प्रबंधन समिति का अध्यक्ष होता है। ए संस्था प्रधान, बी अभिभावक, सी वार्ड पंच या डी अध्यापक। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा, अभिभावक। Question number twenty one, SMC oblique विद्यालय प्रबंधन समिति का सचिव होता है। ए संस्था प्रधान, बी अभिभावक, सी वार्ड पंच और डी अध्यापक। तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा, संस्था प्रधान। सचिव पूछे तो संस्था प्रधान और अध्यक्ष पूछे तो अभिभावक, ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों यदि आप इस प्रश्न बैंक की पीडीएफ फाइल प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल Pariksha Master को ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, किसी भी समस्या के लिए कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर करना ना भूलें। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।